Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ट्रामाडोल मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक Use के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशन को ट्रीट करने के लिए ट्रामाडोल Use किया जाता है। जानेंगे उसके डेली Dose के बारे में, सीखेंगे उसकी side effect and warning and contraindications की डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में ट्रामाडोल मेडिसिन के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल PHARMAROCKS और सीखें अलग-अलग दवाइयों के बारे में, उनके Use के बारे में, उनके Dose क्या होते हैं, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशन, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमारी ऐप को डाउनलोड करें या फिर 9016312020 नंबर पे हमें कांटेक्ट करें। हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन और हमें सपोर्ट करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब समझिए ट्रामाडोल मेडिसिन के बारे में। तो ट्रामाडोल ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम ओपियोइड एनाल्जेसिक कहते हैं और उसके पास जो है वो एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी है और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी होने के कारण ये मेडिकेशन जो है वो माइल्ड टू मॉडरेट और as well as severe pain को ट्रीट करने के लिए Use किया जाता है। और इसकी जो एक्शन है वो ओपियोइड एनाल्जेसिक की तरह होती है कि ये पेन किलर के तौर पे काम करता है, दर्द निवारक के तौर पे काम करता है और जो अलग-अलग टाइप के जो पेन होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए ट्रामाडोल मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। तो उसके टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं, उसके कैप्सूल्स भी होती है और उसके इंजेक्शन भी। तो यहाँ पे आप उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन का लेबल देखो कि जो, अ, जाइडस हेल्थ केयर का एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है कि जिसके अंदर सॉल्ट कंपोजिशन है ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड और उसके कंपनी ने कैप्सूल्स बना है इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू। तो, अ, ट्रामाजेक जो है उसका ब्रांड नेम है और सॉल्ट कंपोजिशन हो गया ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड। फिर ऊपर लिखा हुआ है, अ, एन आर एक्स लिखा है, मतलब कि ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहेगी कि शेड्यूल एच और नारकोटिक ड्रग के अंदर इंक्लूड होता है ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड। और ये इस तरह से उसके, अ, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स जो है वो कंपनी ने बनाए हैं। फिर यहाँ पे, अ, शेड्यूल एच वन प्रिस्क्रिप्शन ड्रग की वार्निंग भी यहाँ पे रेड कलर से जो है वो प्रिंट की गई है लेबल के ऊपर। एक और वार्निंग आप नीचे की ओर देख पाओगे कि जिसके लिख-, अंदर लिखा है कि ट्रामाडोल मेडिकेशन आप पाँच दिन या फिर उससे ज़्यादा दिन के लिए Use ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन ही ये मेडिकेशन को Use करें बिकॉज उससे कुछ सीरियस Side effects होती है जो हम आगे डिस्कस करेंगे।
फिर उसके बेसिक यूज़ के बारे में समझे तो ये मध्यम से गंभीर दर्द से राहत देने वाली दवा है। मतलब कि आपको मॉडरेट पेन हो रहा है या फिर आपको काफ़ी सीवियर पेन हो रहा है तो ये कंडीशन को ये ट्रीट करता है because ये एनाल्जेसिक के तौर पे जो है वो यूज़ किया जाता है, पेन किलर के तौर पे काम करता है। अलग अलग पेन के इलाज में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। जितने भी अलग अलग टाइप के जो पेन है उसके ट्रीटमेंट में ट्रामाडोल को जो वो प्रिस्क्राइब किया जाता है और ये मॉडरेट टू सीवियर पेन को ट्रीट करता है कि जब दूसरे एनाल्जेसिक दवाइयाँ काम नहीं करती। तो उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म है, जैसे कि ट्रामाडोल का दो एम एल का इंजेक्शन आता है कि यहाँ पे आप उसका फॉर्मुलेशन देखो तो ये इंजेक्शन जो है वो जिसके अंदर दो M L water for injection के अंदर जो इंजेक्शन बना है जिसके अंदर सौ मिलीग्राम जितनी ड्रग है, तो एक एम एल के अंदर पचास एम जी जितना ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड कि जो इसका सॉल्ट कंपोजिशन है वो प्रेजेंट होता है। और ये इंजेक्शन आप मसल्स में दे सकते हैं, जैसे इंट्रामस्कुलर दे सकते हैं, वेन में मतलब कि आईवी इंजेक्शन के थ्रू भी दे सकते हैं और सबक्यूटेनियस रूट से भी ये इंजेक्शन दिया जा सकता है। बट कंडीशन ये रहती है कि जब आप आईवी से ये इंजेक्शन को देते हैं तो उसको डाइल्यूट किया जाता है। आईवी जो इन्फ्यूजन्स होते हैं, जो आईवी फ्लूइड्स होते हैं, जैसे कि नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन है, ग्लूकोज की जो बोतल आती है उसके साथ ये कॉम्बिनेशन में जो है वो यूज़ की जाती है। फिर उसका वन एम एल के इंजेक्शन भी अवेलेबल है, जैसे कि आप यहाँ पे उसके एम्प्यूल्स देख रहे हैं तो ये वन एम एल के एम्प्यूल्स रहते हैं और ये वन एम एल के अंदर पचास मिलीग्राम ड्रग रहते कि और वो भी I am, I V या फिर ऐसे इंजेक्शन के तौर पे यूज़ किया जाता है। फिर ओरल डोजेस फॉर्म में देखें तो उसके टैबलेट्स अवेलेबल है कि 200 मिलीग्राम के ओरो डिस्पर्सिबल टैबलेट्स आती है। फिर उसके डिस्पर्सिबल टैबलेट की यहाँ पे आप देखो ट्रामाजैक पी करके जो डिस्पर्सिबल टैबलेट है जिसके अंदर दो मेडिकेशन कॉम्बिनेशन में एक तो ट्रामाडोल तो है ही, साथ में एसिटामिनोफेन मतलब कि पैरासीटामोल के साथ ये कॉम्बिनेशन में अवेलेबल है, जिसके अंदर ट्रामाडोल आप देखो तो 37.5 mg है और पैरासीटामोल रहती है 325 mg की, जिसको भी जायडस हेल्थ केयर जो है वो मैन्युफैक्चर करती है। फिर उसके एस आर मतलब कि सस्टेन रिलीज टैबलेट है कि जो दिन में आप एक टैबलेट ले सकते हैं, 100 मिलीग्राम के सस्टेन रिलीज टैबलेट आते हैं। फिर उसका कॉम्बिनेशन पैरासीटामोल और डोमपेरिडोन के साथ भी रहता है। तो यहाँ पे आप देखो और ट्रामाजैक पी डी लिखा है तो P for paracetamol, D for domperidone. तो ऊपर आप उसका कंटेंट रीड करो तो डोमपेरिडोन भी मिक्स है, ट्रामाडोल भी है और एसिटामिनोफेन मतलब कि पैरासीटामोल। तो इस तरह से उसके अलग अलग कॉम्बिनेशन वर्जन्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं। तो अब बात आती है कि ट्रामाडोल काम कैसे करता है। तो जो हमारे ब्रेन के अंदर जो पेन पाथवे कहा जाता है कि जिससे हमें पेन के सेंसेशंस मिलते हैं, तो वो पेन पाथवे को ये मॉड्यूलेट करता है और वो पेन पाथवे को मॉड्यूलेट करने के लिए ये कुछ रिसेप्टर्स के थ्रू काम करता है, जैसे कि म्यू ओपियोइड रिसेप्टर्स होते हैं कि जिससे ये क्या करता है कि ये रिसेप्टर्स के साथ बाइंड करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन करता है जो, और जिस पाथवे से आपको पेन का पता चलता है वो पाथवे ही इनहिबिट कर देता है कि जिससे आपको पेन के सेंसेशन नहीं होते और ये मेडिकेशन लेने के बाद आपका दर्द जो है वो धीरे धीरे कम हो जाता है और ये मेडिकेशन पेन किलर के तौर पे काम करती है। उसके Dose की हम बात करें तो एडल्ट Dose की हम बात करें सबसे पहले तो 50 से लेकर 100 मिलीग्राम चाहे आप ओरली Use कर सकते हैं, इंट्रामस्कुलरली या फिर स्लो आईवी इन्फ्यूज़न से हर 6 या 8 घंटे पे इतना Dose आप पेशेंट को दे सकते हैं। तो मान लो हम मिनिमम Dose से समझो कि ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं, तो मिनिमम Dose आपने कंसिडर किया है पचास मिलीग्राम, तो 50 मिलीग्राम आप हर छः घंटे पे या फिर छः हर आठ घंटे पे आप उसको दे सकते हैं। मतलब कि समझो कि ये पचास एम जी की आप टैबलेट Use कर रहे हैं तो ये पेशेंट दिन में दो बार या फिर तीन बार उसको खा सकता है। उसी तरह से उसका इंजेक्शन भी दिन में दो या तीन बार लगाया जा सकता है। बच्चों के लिए बात करें तो चिल्ड्रंस की जो अबव ट्वेल्व ईयर्स की जो एज के जो चिल्ड्रंस होते हैं उनके लिए खासकर जो Dose की हम बात करें तो एक से लेकर दो मिलीग्राम पर किलोग्राम के हिसाब से दिया जाता है। मतलब कि समझ लो कि मिनिमम Dose हम कंसिडर करते हैं वन एम जी पर के जी, तो समझो कि बच्चे का वेट है और ट्वेंटी किलोग्राम है तो उसको आप दे सकते हैं ट्वेंटी मिलीग्राम जितना Dose, और वो भी हर छः या आठ घंटे पे। उसी तरह से वेट ज़्यादा है तो Dose भी ज़्यादा होगा और मिनिमम जो है वो सबसे पहले मिनिमम Dose से ही ट्रीटमेंट शुरू की जाती है। अब उसके कुछ Side effects होते हैं, जैसे कि ट्रामाडोल लेने के बाद आपको नॉजिया वॉमिटिंग जैसा फील होगा कि आपको उल्टी हो सकती है, जी घबरा सकता है, और डिजीनेस या फिर ड्राउसीनेस जैसा फील करना, मतलब कि आपको जैसे नींद आती है, उबासी लेना, ऐसे कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। ड्राई माउथ मतलब कि आपके ओरल कैविटी के अंदर आपको ड्राइनेस फील होती है, जैसे कि आपका गला सूख रहा है, बार बार आपको प्यास लगती है, ऐसे Side effects tramadol जो है वो कर सकता है। इनडाइजेशन मतलब कि अपाचन की कंडीशन, एब्डोमिनल पेन कर सकता है, पेट में दर्द हो सकता है। वर्टिगो मतलब कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको चक्कर आ सकती है, और कॉन्स्टिपेशन जैसा फील करना या फिर आपको सिर दर्द जैसे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं इसके कुछ Side effects के तौर पे।
तो ये उसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, बट उसके कुछ सीरियस side effects भी है, जैसे कि अनएक्सपेक्टेड एडवर्स रिएक्शंस या फिर इफेक्ट देखने को मिल जाती है, जैसे कि एलर्जिक रिएक्शन कि अचानक आपके बॉडी के ऊपर रैशेस डेवलप होने लगे, आपको खुजली होना स्टार्ट हो जाए, या फिर आपके चेहरे पे सूजन आ जाए, आपके फेस पे जो सूजन आ जाए, आपके लिप्स के बाग है, आपकी आंखों के आसपास सूजन आ जाएगी, जिसको एक एलर्जिक रिएक्शंस कहते हैं हम। फिर ये मेडिकेशन अगर आप पाँच दिन से ज़्यादा लेते हैं लंबे समय तक तो ये एडिक्शन करवा सकती है, ड्रग डिपेंडेंस हो सकता है उसका, हाइपोग्लाइसीमिया मतलब कि आपके शरीर के अंदर शुगर की मात्रा ये मेडिकेशन जो है वो कम कर सकती है। उसी तरह से हाइपोनेट्रीमिया मतलब कि आपके शरीर के अंदर सॉल्ट की मात्रा जो है वो कम करवा सकती है। सॉल्ट जो है और जो सोडियम हम कहते हैं उसकी मात्रा आपके शरीर के अंदर ये कम करवा सकता है। और रेस्पिरेटरी डिप्रेशन जैसे साइड इफेक्ट ट्रामाडोल करता है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखिए कि कौन से कंडीशंस में ट्रामाडोल को Use ना करें। तो सबसे पहले तो बच्चे के अंदर Use ना करें कि जिनकी एज 12 साल या फिर उससे कम है। सेकंड, ऐसे पेशेंट के जिनको ऑलरेडी डिप्रेशन है या फिर बायपोलर डिसऑर्डर्स के जो पेशेंट हैं उनके लिए ये मेडिकेशन जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेशंस के लिस्ट में है, उनको ये मेडिकेशन गलती से भी आप ना दें। तीसरी, ऐसे पेशेंट के जो सुसाइडल बिहेवियर वाले हैं, सुसाइडल थॉट्स वाले हैं, मतलब कि स्पेशली डिप्रेशंस के पेशेंट जो है उनको ये मेडिकेशन ना दे कभी भी। और जिनका ब्लड शुगर लेवल कम है, कि शुगर की मात्रा कम है शरीर के अंदर, या फिर एड्रिनल ग्लैंड का फंक्शन जिनका कम हो चुका है, सोडियम की मात्रा जिनके शरीर में कम है, अल्कोहल विड्रॉवल के आपके अंदर सिम्टम्स है, या फिर अल्कोहलिज्म या फिर अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन के पेशेंट्स को भी ट्रामाडोल नहीं दी जाती। उसके कुछ वार्निंग से तो पहली वार्निंग ये रहेगी कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको Use करना अनसेफ है, तो प्रेगनेंसी में ये एक वार्निंग रहेगी कि ट्रामाडोल को Use ना करें। फिर किसी के किडनी ख़राब है या फिर किडनीज अच्छे से काम नहीं कर रही तो उनके लिए भी एक वार्निंग है Tramadol Medicine को Use करने पर। तीसरा, अगर आपको ऑलरेडी एलर्जी हो जाती है ओपियोइड्स लेने के बाद तो ये एक वार्निंग रहेगी ट्रामाडोल के लिए, because ये एक ओपियोइड एनाल्जेसिक है। फिर आपका लीवर ख़राब है, लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो भी ये एक वार्निंग है आपके लिए। और अगर सेरोटोनिन सिंड्रोम है आपको, आपके शरीर के अंदर ऑलरेडी सेरोटोनिन का लेवल जो है वो हाई है, मतलब कि ऐसे पेशेंट के जिनको डिप्रेशन है, बायपोलर डिसऑर्डर है और सुसाइडल बिहेवियर कर रहे हैं या फिर ऐसे थॉट्स लाते हैं अंदर, तो ऐसे लोगों के लिए भी ये मेडिकेशन एक वार्निंग है। तो ये सब डिटेल है ट्रामाडोल के बारे में। फिर शुगर जिनका कम है कि patient with low blood sugar, तो उनके लिए भी ट्रामाडोल मेडिकेशन जो है वो अनसेफ है। तो ये सब चीज़ें आपको खास ध्यान रखनी है ये मेडिकेशन को यूज़ करने से पहले। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके Dose के बारे में, उनके Side effects, वार्निंग्स, कॉन्ट्राइंडिकेशन, एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें सिंपली आप व्हाट्सएप करें कि जहाँ पे आपको प्रॉपर जानकारी दी जाएगी कि कैसे आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करेंगे, या फिर Android user Android app download करें, iPhone user app store से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Thank you and good luck.